हेलो स्टूडेंट्स, आप लोग कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे और मौज मस्ती कर रहे होंगे। और मौज मस्ती करना भी चाहिए क्योंकि हमारा ला-, लाइफ है ना, इसे खुल कर जीना चाहिए। और कहीं ना कहीं मौज मस्ती हमारा लाइफ का एक पार्ट भी है। आप यदि मौज मस्ती नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको पागल पागल टाइप का लगेगा। लेकिन आपको हम बता दें कि जिस प्रकार आपको अपना लाइफ को जीने के लिए ऑक्सीजन की सहायता चाहिए, है ना, सबसे मेन चीज़ क्या आपको अपना लाइफ जीने के लिए ऑक्सीजन, उसी प्रकार आप अपने लाइफ को एक अच्छे मुकाम तक पहुंचा सकते हैं। आप अपने समाज को, अपने माँ बाप को और साथ ही साथ अपने देश को एक अच्छे मुकाम तक पहुंचाने के लिए कहीं ना कहीं आपको पढ़ाई करना बहुत ज़रूरी है। सबसे मेन चीज़ आपका पढ़ाई। आप एक अच्छे इंसान बनेंगे या फिर आप अपने माँ बाप का नाम करेंगे या फिर अपना देश का नाम रोशन करेंगे, पूरा विदेशों में, पूरा वर्ल्ड में आप अपने देश का यदि नाम ऊंचा करना चाहते हैं तो इसके पीछे कहीं ना कहीं हम सभी विद्यार्थियों का ही हाथ है, हम सभी स्टूडेंट्सों का ही हाथ है। और उसमें आप एक अच्छे स्टूडेंट्स, आप एक अच्छे मतलब इंसान तभी बन सकते हैं जब, जब आपका पढ़ाई अच्छा और बेहतर हो पाए। लेकिन अभी हमारा पूरा देश इस भयंकर कोरोना महामारी से जूझ रहा है, जिसके वजह से सभी शिक्षक संस्थाएं जितनी भी है, जैसे कोचिंग, स्कूल, कॉलेज, ये सारी चीज़ें अभी बंद है, क्योंकि ये जो सरकार ने वो हम ही लोगों के लिए इसको बंद करके रखे हैं ताकि बच्चे एक दूसरे के साथ ना सटे और ये बीमारी थोड़ा सा कम हो। इस वजह से आप देख ही रहे हैं अभी कोरोना हमारे देशों में कितना क्रिटिकल हो चुका है, इतना ज़्यादा भयानक रूप ले लिया है कि ना जाने डेली कितने सारे मौतें हो रही है। लेकिन हम लोग को वो सारी टेंशनों को छोड़ करके अपना जो डॉक्टर साइंटिस्ट वगैरह वो अपना काम कर ही रहे हैं। बस हम लोग को घर में ही रह करके अच्छे से रहना, अपने फैमिली का भी ख्याल रखना है और सभी को समझाना भी है कि विदाउट मास्क आपको कहीं नहीं निकलना है। लेकिन आज जो हम लोग का मेन टॉपिक है ना, वो है कि क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बच्चों को फ्री ऑनलाइन क्लास जो प्रोवाइड करेंगे वो कैसे आपको वीडियो प्राप्त होगा, आप कैसे उस क्लास में ज्वाइन हो पाएंगे, वो सभी चीज़ों पर डिस्कस करना। तो मेरे सभी भाइयों और बहनों, आपको हम बता दें कि क्लास इलेवेंथ के वो सारे बच्चे जो अब क्लास इलेवेंथ का पढ़ाई मतलब स्टार्ट करने वाले थे, लेकिन इस कोरोना के वजह से वो अभी घर में बैठे पड़े हैं, तो वो सभी को फ्री ऑनलाइन क्लास अब मिलने वाला, मतलब एक पैसा वगैरह नहीं, क्योंकि इस कोरोना में जो मीडियम क्लास के फैमिली ना, उसको कहीं ना कहीं ज़्यादा असर पड़ा है, जो रोज़ कमाते खाते और पढ़ते लिखते अपने बच्चों को पढ़ाते हैं उनके लिए। तो इस चीज़ को देखते हुए हम चाह रहे हैं कि हम सभी गरीब बच्चों, साथ ही साथ जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उसको हेल्प करें। अब हेल्प तो हम पैसे के थ्रू नहीं कर सकते क्योंकि हम भी उतना ज़्यादा रिच है नहीं, तो हम चाहते हैं कि देखिए बहुत सारे वैसे बच्चे होते हैं ना जो पढ़ने वाले होते हैं, लेकिन इस सिचुएशन में वो अलग मतलब कैटेगरी में चले जाते हैं, मतलब पढ़ाई में उसका मन नहीं लगता है। तो देखिए आप रेगुलर पढ़ते रहिएगा, आपको मज़ा भी आएगा और आप, आपका आगे मतलब पढ़ाई भी जारी रहेगा।
जैसे कि बहुत सारे बोर्ड में तो अभी एग्जाम हुआ ही नहीं, जैसे जैक बोर्ड देख रहे हैं आपका, CBSE board वगैरह में एग्जाम हुआ ही नहीं है, लेकिन आपका बिहार बोर्ड का तो रिजल्ट आ गया। और आप लोग जैसे देख रहे हैं पिछले इस बार ही जो मेरा बिहार बोर्ड का जितना भी बच्चा था वो सभी बहुत अच्छा रिजल्ट किए, सभी का 95 प्लस मार्क्स, एक का 97, 91, 89, 88, जैसे कि आप लोग जान भी रहे होंगे। तो हम चाहते हैं कि देखिए बिहार बोर्ड और फिर जो भी बच्चे एलेवेंथ में अब क्लास करना चाहते हैं, ट्यूशन तो और कोचिंग तो खुला है नहीं, ठीक है, तो आप ऑनलाइन पढ़िए। ऑनलाइन कैसे, आपको तो कहीं जाना नहीं होगा, आप घर बैठे आराम से पढ़ सकते हैं। इसमें आपको वीडियो कैसे मिलेगा, कब कब वीडियो अपलोड होगा, वो सब बात आज हम आपको बता देते हैं। देखिए जो क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं, यानी कि जो 2022 में एग्जाम देंगे, उसको तो दिक्कत है ही नहीं, क्योंकि उसके लिए तो वीडियो डेली अपलोड हो ही रहा है। लेकिन वो सभी बच्चे जो क्लास इलेवेंथ का इस बार स्टार्ट करते हैं ना, उसके लिए थोड़ा सा दिक्कत है, तो उसके लिए भी अब कोई दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि अब हम क्लास आप लोग को फ्री देंगे, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा मैथ कंप्लीट कराएंगे। अब कैसे होगा, तो जैसे कि हम लोग लोग जैसे जानते भी होंगे कि हम srd classes में पढ़ाते हैं मैथ, तो वहाँ पर जिस प्रकार हम लोग मैथ पढ़ते थे, M W F alternate class चलता था। एम डब्ल्यू एफ मीन्स क्या हो गया, मंडे। बहुत बच्चे नहीं जानते होंगे, अभी न्यू न्यू है ना कि एम डब्ल्यू एफ क्या होता है, तो एक बार आपको बता देते हैं। मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे, ये वन वीक में तीन दिन हम लोग का क्लास चलता है, मंडे, वेडनेसडे, फ्राइडे। एक दिन संडे जो होता है ना, उस दिन हम लोग टेस्ट या फिर कोई एक्स्ट्रा क्लास हुआ तो वो चीज़ देते हैं। तो यहाँ पर भी जो ऑनलाइन है ना, इसमें भी वही क्लास होने वाला है, मतलब मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे रोज़ शाम छः बजे आपको वीडियो अपलोड हो जाएगा, आपके पास वीडियो चले भी जाएगा, मिल जाएगा। आप वहाँ से पढ़िए, आपको जो भी डाउट वगैरह होगा आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर पीछे आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर दिख रहा होगा, आप उस व्हाट्सएप में जुड़ करके हमको मैसेज कीजिए, ठीक है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात है, सभी बच्चों को उस व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करना है कि हाय सर हमको जोड़ दीजिए, मतलब क्लास इलेवेंथ का ग्रुप में सभी बच्चों का एक ग्रुप रहेगा, ताकि उसमें ग्रुप में डिस्कशन भी हो, जो भी क्वेश्चन डाउट होगा उसमें सब क्वेश्चन भी डाउट हो आपका क्लियर हो जाएगा। बाकी बात फार्मूला वगैरह जो भी होगा पीडीएफ वो सारा चीज़ हम उसमें सेंड करेंगे, इसलिए ग्रुप में आपको जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है। आपको जो व्हाट्सअप नंबर दिख रहा है ना, वही मेरा कॉलिंग नंबर भी है, आप डायरेक्ट उसमें हमको कॉल करके भी पूछ सकते हैं, आपको जो भी कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए। अब जब तक हम लोग का क्लास वगैरह ऑफ रहेगा तब तक इस तरह ऑनलाइन क्लास होगा, लेकिन जैसे हम लोग का क्लास ऑन हो जाए तो आप लोग को srd classes में आना है और वहाँ भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही पढ़ाएंगे, मतलब वहाँ भी आपसे पैसा नहीं लेंगे, मतलब फ्री, बिल्कुल फ्री, पूरा एलेवेंथ ट्वेल्थ के बच्चों को बिल्कुल फ्री, ताकि बच्चे अच्छे से पढ़ पाए, उसको किसी भी तरह का पैसा का टेंशन ना हो, वो फ्री ऑफ माइंड से अच्छे से पढ़े और अपना अच्छा रिजल्ट करे, अपना अच्छा रिजल्ट के साथ साथ अपना देश का भी एक अच्छे मुकाम तक पहुँचाए। बस मेरा मकसद यही है, ताकि सभी भाई बहन अच्छे से पढ़ सके और एक शिक्षित मतलब आदमी, अच्छा इंसान बन सके। पढ़ाई आपको एक अच्छा मुकाम तक पहुंचाता है, इसलिए हम इस चीज़ को देखते हुए आप लोगों का इतना हेल्प करने के लिए हम हमेशा रेडी हैं। बस आपको भी हेल्प करना है एक दूसरे को, जैसे बहुत सारे बच्चे ऐसे तो ना, अरे यार चलो सर मिल गए इसे पढ़ लेंगे, लेकिन वो दूसरे भाई बहन को नहीं बताते। तो आप सभी भाई बहन को, आपको जो भी दोस्त यार चाहने वाले मित्रों भाइयों जो भी होंगे ना, सभी के पास शेयर कर देना, जो जो क्लास इलेवेंथ का इस बार स्टार्ट करेंगे।
या फिर बहुत सारे वैसे भी आपके बड़े भाई होंगे जिनको क्लास ट्वेल्थ के बारे में पता नहीं होगा, या फ्री ऑफ कॉस्ट पूरा क्लास ट्वेल्थ का मैथ पढ़ाया जा रहा है, तो वो सभी के पास भी आप वीडियो शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी हेल्प हो जाए और वो भी अपना रिजल्ट अच्छा करे और उसको वैसा पागल पागल टाइप का ना लगे माइंड में कि यार पूरा लॉकडाउन हो गया, एकदम घर में बैठे पड़े, मतलब मन नहीं लग रहा, वैसा कुछ उसका मन में ना चले, वो अच्छा से अपना पढ़ाई कर सके। तो देखिए क्लास ट्वेल्थ का तो खैर कोई दिक्कत नहीं है, इस, मतलब डेली इधर क्लास चल ही रहा है, लेकिन जो क्लास इलेवेंथ के बच्चे हैं आप सभी व्हाट्सएप पर जुड़ जाइएगा। आपको एक तारीख से रेगुलर वीडियो मिलने वाला है, ठीक है, एक तारीख से मतलब कि शाम छः बजे, छः बजे आपके पास डेली वीडियो अपलोड होगा, आप डेली देखिएगा। उसका जो भी डाउट वगैरह होगा आप व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दीजिए, हम आपको उसका सॉल्यूशन जस्ट पाँच मिनट में दे देंगे, ठीक। हम जैसे ही देखेंगे आपको उसका सॉल्यूशन मिलेगा। या फिर ग्रुप में बहुत सारे बच्चे जुड़े होंगे, आपका हो सकता है डाउट कोई दूसरे बच्चे से बन जाएगा तो वो आपको बना करके दे देंगे। इसलिए आपको व्हाट्सएप में जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। और उससे भी ज़रूरी बात यह है कि देखिए आप यदि ग्रुप में जुड़ जाते हैं तो आपको वहाँ पे बहुत तरह का इन्फॉर्मेशन मिलेगा, जैसे कि आपको फॉर्मूला का पीडीएफ, नोट्स का पीडीएफ, टेस्ट का पीडीएफ, जो क्वेश्चन पेपर होगा उसका पीडीएफ, वो सारा चीज़ आपको ग्रुप में ही मिलने वाला है, इसलिए आप ग्रुप में ऐड हो जाइएगा। बाकी बात देखिए, आपको जैसे कि अभी आपको मौज मस्ती तो करना ही है, मौज मस्ती तो है ही अपना लाइफ में, लेकिन कहीं ना कहीं आपको पढ़ाई भी करना। आप सोच रहे होंगे कि सर हम कैसे क्या पढ़ाई करें, तो देखिए आपको हम बता देते हैं आपको पढ़ाई क्या करना है। जो क्लास टेंथ में आप पढ़े हैं ना, क्लास टेंथ में जैसे कि आप ट्रिगोनोमेट्री टेबल याद किए होंगे। अब ट्रिगोनोमेट्रिक टेबल क्या है याद दिला दे। देखिए ट्रिगोनोमेट्रिक टेबल ये है, sine, cos, tan, sec, cosec, cot, सबका आप लोग वैल्यू याद किए थे ना जीरो से नाइन्टी के बीच, तो वो जीरो से नाइन्टी के बीच सभी रेशियोज का आपको याद कर लेना है। ट्रिगोनोमेट्री का जो छः रेशियोज है वो सभी रेशियोज का वैल्यू जीरो से नाइन्टी तक आपको याद अच्छे से कर लेना। बाकी बात अलजेब्रा में भी कुछ फॉर्मूला वगैरह है ना, वो सारा चीज़ आपको अच्छे से याद कर लेना ताकि आपको दिक्कत कहीं ना हो। जैसे ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A plus B का whole cube, A minus B का whole cube, A square plus B square, A square minus B square, ये सब चीज़ का फॉर्मूला आपको अच्छे से याद रखना है क्योंकि इसका यूज है इलेवेंथ क्लास में। बाकी बात ट्रिगोनोमेट्री का आप टेबल बस याद रखिएगा, जीरो से नाइन्टी का सारा मतलब रेशियोज का वैल्यू वो इंपॉर्टेंट है। बाकी बात यदि आपको याद नहीं भी रहता तो हम हैं, आपको हम सारा चीज़ बताएंगे, लेकिन आप यदि याद कर लेते हैं ना वो आपको और अच्छे से मतलब आगे समझ में आएगा, इसलिए हम बोलेंगे आप उसको याद कर लीजिएगा। तो ये आपका मतलब रहेगा होमवर्क। और बाकी बात आपको अब सारा इन्फॉर्मेशन पता चल ही गया। जैसे ऑफलाइन हम लोग का क्लास होगा, मतलब कि यदि लॉकडाउन खुल जाए, कोचिंग वगैरह खुल जाए, तो आप लोग को srd classes में आ जाना है। अब srd classes कहाँ पर, तो srd classes आपका Deoghar में है, जो Bilasi Town Deoghar, मतलब बिलासी में srd classes, ठीक है। अब बिलासी में भी किस जगह, तो आप लोग सब कोई सीता होटल जानते होंगे, सीता होटल के पीछे srd classes है, वहीं पर मेरा क्लास होता है।
यदि आप srd classes से आप इस कोचिंग इंस्टीट्यूट को नहीं जानते हैं तो आप चंदन सर को ज़रूर जानते होंगे, जो फिजिक्स पढ़ाते हैं। वही फिजिक्स वाले चंदन सर के यहाँ हम मैथ पढ़ाते हैं, बहुत ही मज़ा आ जाएगा, तो आप वहाँ पे आ सकते हैं लॉकडाउन के बाद। लेकिन अभी जब तक लॉकडाउन है तब तक हम लोग ऑनलाइन देखेंगे। तो चलिए, अब शायद आप सारा चीज़ समझ गए होंगे कि हम आपको क्या-क्या बोलना चाह रहे थे कि इस वीडियो को आप सभी जगह शेयर कीजिए, ताकि वो एलेवेंथ के बच्चे हो या फिर ट्वेल्थ के, सभी जगह। और आपको काम क्या क्या करना है, तो आपको वही ट्रिगोनोमेट्री का रेशियो याद कर लेना है, छः रेशियो जो है ना उसका जीरो से नाइन्टी तक का वैल्यू, वो सब चीज़ अच्छे से याद करना है। कुछ फॉर्मूला भी ट्रिगोनोमेट्री में दो चार था आप लोग का, जैसे कि आप टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा बटे कॉस थीटा, कोसेक थीटा को क्या लिख सकते हैं, one by sine theta, sec theta को क्या लिख सकते हैं, वन बाय कॉस थीटा। ये सब थोड़ा सा फॉर्मूला वगैरह, sine square theta plus cos square theta, sec square theta minus tan square theta, cosec square theta minus cot square theta, ये सब कुछ फॉर्मूला था। साइन जीरो का वैल्यू, साइन नाइन्टी का वैल्यू, साइन तीस का वैल्यू, कॉस जीरो का वैल्यू, कॉस तीस का वैल्यू, ये सब वैल्यू आपको याद रखना है, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों का ये भी मन में चल रहा होगा कि सर हम ना टेंथ तक हिंदी मीडियम से पढ़े और कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर हम टेंथ तक इंग्लिश मीडियम में पढ़े, तो अब कैसे होगा। तो आपको टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि आप सबको पता है कि आप जैसे साइन थीटा हिंदी मीडियम वाले एस आई एन थीटा लिखते थे ना, वैसे ही इंग्लिश मीडियम वाले भी साइन थीटा को एस आई एन और थीटा लिखते हैं। आप टेन थीटा लिखिएगा तो वही टी एन थीटा, वो भी वही टी एन थीटा, मतलब कि मैथ में आपको हिंदी इंग्लिश पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। आपको यहाँ पे मतलब इंग्लिश मीडियम में आप पढ़े हैं टेंथ तक या फिर आप इंग्लिश मीडियम ये हिंदी मीडियम में पढ़े हैं, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप इंग्लिश मीडियम में ही पढ़िएगा, आपको कहीं भी कोई भी दिक्कत नहीं होगा, मैथ में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो ये भी आप लोग का डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक। तो अब हम लोग एक मतलब एक तारीख को मिलेंगे, तब तक आप लोग खुश रहिए, घर में रहिए। और हम आप सबसे ये रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है, कि आप लोग बेवजह घर से बाहर ना निकलिएगा। जब वैसा बहुत ज़रूरी काम पड़ जाए तो बिना मास्क लगाए बाहर नहीं निकलिएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं ये कोरोना वायरस की वजह से स्थिति इतना ज़्यादा क्रिटिकल हो चुका है कि देश कहें कि देश अभी उनका कहाँ से कहाँ पहुँच गया। इसलिए आप लोग अच्छे से मेहनत कीजिए, घर में ही रहकर मेहनत कीजिए, अपने फैमिली को, अपने भाई बहन सबको समझाइए कि अच्छे से रहना, उसके बाद आप घर में पढ़ाई कीजिए, दिक्कत वगैरह जो भी हो उसके लिए हम हैं ही। तो चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट डे यानी कि एक तारीख को मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोग को बाय बाय। अच्छे से रहना, खुश रहना और पढ़ाई करते रहना। पढ़ाई वही जितना फॉर्मूला वगैरह बोले वो सब चीज़, और बाकी बात जो भी आपके यार दोस्त आने वाले होंगे सबके पास इस वीडियो को शेयर भी कर देना। चलिए फिर हम लोग मिलते हैं एक तारीख को, तब तक के लिए bye bye, best of luck.